ये पिलर्स आप देख रहे हो, ये अपने आप खड़े हैं, ये सपोर्ट नहीं है किसी भी चीज की, ये हटा दिए जाएंगे और ये पिलरलेस हॉल होगा कंप्लीट। इसकी गवाही मैं आपको अभी नहीं दूंगा, इसकी गवाही मैं आपको बाद में दूंगा। इसकी गवाही बहुत लंबी और बड़ी जबरदस्त है। तो अभी भी ये इसका डिजाइन अलग है, ये ये कंप्लीट हो जाएगा एक हफ्ते में, दो हफ्तों में। लेकिन अभी भी जो साउंड का जो गूंज है वो नहीं खत्म होगी जब तक हम इसे जो कंप्लीट हमने सोचा है ऑडिटोरियम नहीं बनाएंगे इसका, वो भी जल्दी बन जाएगा। आमीन। आप बिलीव करते हैं कि नहीं? बहुत सुंदर भवन प्रभु आपको दे रहे हैं, वेरी ब्यूटीफुल। इसका जो साउंड है वो अमेरिका से आया है, आ चुका है। अपने पड़ोसी को बोलो ध्यान से सुन, करनी है तैयारी, फाउंडेशन लगा के कैसे करनी है, आत्मा में रह के। हाँ, नीति वचन आठ उसकी बारह आयत को अपनी स्क्रीन के ऊपर पढ़ेंगे। मैं तीन गिनूंगा, हम एक दो तीन के बाद इकट्ठे पढ़ेंगे। एक दो तीन। मैं जो बुद्धि हूं चतुराई में वास करती हूं और ज्ञान और विवेक को प्राप्त करती हूं। नीति वचन एक उसका सात पढ़ेंगे अभी। यहोवा का भय मानना बुद्धि का मूल है, बुद्धि और शिक्षा को मूढ़ लोग तुच्छ जानते हैं। फिर से पढ़ेंगे पहली आयत को। मैं जो बुद्धि हूं चतुराई में वास करती हूं और ज्ञान और विवेक को प्राप्त करती हूं। अब ध्यान से समझना, गहरा वचन है। उसने कहा मैं जो बुद्धि हूं, मैं जो विजडम हूं, चतुराई में वास करती हूं और ज्ञान और विवेक को प्राप्त करती हूं। बुद्धि क्या है? परमेश्वर ने के वचन में लिखा यहोवा का भय मानना ही बुद्धि है। बुद्धि की शुरुआत है, विजडम की शुरुआत है, विजडम का मूल है, उसका मेन कारण है। यहोवा का जिसको भय है वो बुद्धि में है। इतना समझ आया कि नहीं आया? उसने कहा मैं जो बुद्धि हूं चतुराई में वास करती हूं। कौन था चतुर? यूसुफ चतुर आदमी था। एक चतुराई है शैतान वाली, एक चतुराई है परमेश्वर वाली।
एक चतुराई किसकी है? शैतान की। एक चतुराई किसकी है? परमेश्वर की। जब उसने देखा कि पोतीपर की पत्नी मेरे साथ सेक्स करने के लिए, सोने के लिए मुझे इनवाइट कर रही है और मैं ऐसा नहीं कर सकता, उसने कहा वो वहां से भागा, क्योंकि वो चतुर था। बुद्धि चतुराई में वास करती है। उसने ये नहीं कहा चलो मैं इसको काउंसलिंग देने की कोशिश करता हूं, इसको समझाने की कोशिश करता हूं, कोई बात नहीं, रूह रूह बचाई जानी चाहिए। ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਰੂਹ ਨੇ ਬੈਠਣਾ ਸੀ ਇਦਾਂ ਕਰਕੇ ਆਰਾਮ ਨਾਲ, ਫਿਰ ਇਦਾਂ ਕਰਕੇ, ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਰੂਹ ਨੂੰ ਬਚਾਣਾ ਸੀ ਤੇ ਤੂੰ ਹੀ ਫਸ ਜਾਣਾ ਸੀ। समझ गए कि नहीं? जब उसने देखा कि व्यभिचार मेरे सामने, बाइबल कहती वो वहां से भागा। वो धर्मी था फिर भी भागा, क्योंकि बुद्धि किसमें वास करती है? चतुराई में। जिस गली में व्यभिचार की थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, मैं स्कूटर लेके भी उधर क्यों जाऊंगा? चाहे मुझे उधर से निकलना वैसे ही है, मैं किसी और गली से निकल जाऊंगा, उधर से नहीं जाऊंगा। मैं जो बुद्धि हूं चतुराई में वास करती हूं। कहता मैं फिर ज्ञान और विवेक को प्राप्त करती हूं। कौन सा ज्ञान? ये वो ज्ञान नहीं जो आप किताबों में लेते हैं, जो स्कूल और कॉलेजेस में मिलता है। वो ज्ञान अच्छा है, लेकिन उस ज्ञान की परमेश्वर बात नहीं कर रहा। ये ज्ञान उससे ऊपर है। ये ज्ञान वो ज्ञान है जो हेवनली है, जो स्पिरिचुअल है। ये ज्ञान वो है जब आप एक रात फैसला करते हैं कि मुझे जो मेरा भाई, जो मेरा दोस्त मुझे पार्टनरशिप बिजनेस में करने के लिए बोल रहा है, मैं सुबह उसके पास जाता हूं और मैं जाके बोलता हूं कि ठीक है, मैं तेरा पार्टनर बनने के लिए तैयार हूं। और जैसे ही आप सोते हैं, अगर आप अगर आपके अंदर परमेश्वर की डर है, भय है, बुद्धि है, तो रात को आपको सपना आएगा कि सुबह मत जा। ज्ञान कौन सा वाला? वो जो ऊपर से आता है। यीशु मसीह ने कहा कितने पति हैं तेरे? उसने कहा आ मेरा तो अभी है मैरिज। यीशु मसीह ने कहा तू कितने पति कर चुकी? कितने? पांच पति कर चुकी। उसने कहा मुझे ऐसा लगता है कि तू एक भविष्यद्वक्ता है। वो ज्ञान कहां से आया था? यीशु मसीह ने कहीं पढ़ा था? कहां से आया था? हेवन से आया था। जब आपके अंदर बुद्धि काम करना शुरू करती है, जो चतुराई के साथ काम करती है, परमेश्वर ने कहा वो ज्ञान और विवेक को प्राप्त करते हैं। जब ज्ञान, हेवनली ज्ञान आपके अंदर आता है, आपको मालूम होता है कि मुझे ये काम नहीं करना, ये आदमी से नहीं मिलना, ये औरत से नहीं मिलना, ये वाला काम नहीं करना। आपको सपना आता है, लेकिन होता क्या है, जिस दिन सपना आना होता है, आपने छह घंटे टीवी देखा होता है, आपने सारे टीवी के प्रोग्राम देखे होते हैं, आपने फेसबुक पे घंटों बिताए होते हैं, आप इतना संसार में गुमे होते हैं कि जब आप लेटते हैं आपको कोई सपना नहीं आता। जबकि आप लोगों को जो, जो नींद है, जो सब, जो आपका सोना है, वो सोने के लिए नहीं बल्कि परमेश्वर से बात करने के लिए है। आज कलीसिया गुमी हुई क्यों है मालूम? आज कलीसिया लॉस्ट क्यों है? आज क्रिश्चियन लोग जो हैं वो गुमे गुमे से क्यों है? ना तो अपने फाइनेंस में, ना लाइफ में, ना फैमिली में, ना सेहत में, हर तरफ उनको लगता है कि ऐसा लगता है कि परमेश्वर है ही नहीं, क्योंकि उनके काम परमेश्वर वाले नहीं है। उसने कहा मैं जो बुद्धि हूं किसमें वास करती हूं? अब मुझे मालूम है कल मुझे कहां जाना है, चर्च। आज क्या है? शनिवार। तो कल परमेश्वर मुझसे बात करे तो मैं शनिवार क्यों ना फास्ट रखूं? मैं फास्ट रखती हूं, मैं टीवी से दूर हूं आज, मैं अपनी सहेलियों से दूर हूं, मैं अपने फालतू चीजों से दूर हूं, मोबाइल मैंने आज बंद कर दिया, मैं प्रार्थना में हूं। मैं टीवी से दूर हूं आज, मैं अपनी सहेलियों से दूर हूं, मैं अपने फालतू चीजों से दूर हूं, मोबाइल मैंने आज बंद कर दिया, मैं प्रार्थना में हूं। और रात आप सोए और परमेश्वर बात कर रहा है कि कल जब तू चर्च में जाएगी इस प्रेयर पॉइंट से प्रार्थना करना। आपने उस प्रेयर पॉइंट से प्रार्थना की, परमेश्वर ने मेरे कान में बात की, एक औरत यहां है जिसका ये है, जिसका वो। प्रोफेसी सिर्फ मुझ पे निर्भर नहीं करती। अगर मुझे असली करनी, अगर नकली करनी तो मैं कोई भी दो, दो जन ढूंढूंगा, उनका डाटा निकलवाऊंगा और सारी दुनिया के सामने बोलूंगा तेरे इतने बच्चे हैं, तेरा ये नाम है। वो वाली मुझे नहीं आती करनी। मैं आपको रियल वाली बता रहा हूं जो मुश्किल है और कम लोग उसे करते हैं। हालेलुया। लेकिन जिस, जिस समय मुझे सन, मुझे संडे चर्च आना था, मैं तो शाम को टीवी देख रहा था, मैं तो शाम को मोबाइल पे था, मैं तो पार्टी में गया था, मैं तो सभी दुनिया के कामों में बिजी था। मैं रात को दो बजे सोया हूं, सुबह उठा हूं, परोंठे खाए हैं पांच सात, मैं चर्च में आ गया हूं। Hallelujah, hallelujah. अरे इतने परोंठे खा के चर्च में आओगे तो परमेश्वर कैसे बात करेंगे? अगर रात को हम इतने वर्ल्डली होके चलेंगे, हमें मालूम है एक प्रेयर, एक प्रोफेटिक वर्ड, एक प्रभु का टच मेरी लाइफ को चेंज कर सकता है, मेरे पति को चेंज कर सकता है, मेरे कैंसर को चेंज कर सकता है, मेरी बीमारी को खत्म कर सकता है। पर क्या मैं उस टच के लिए तैयार हूं? यह क्वेश्चन अपने आप से पूछो।
अगर मैं उस टच के लिए तैयार हूं तो रात को मैं टीवी में क्या देख रहा था फिर? अगर मैं उस टच के लिए तैयार हूं तो फोन पे क्यों लगा था फिर? अगर उस स्पर्श के लिए तैयार हूं तो कहां थी मेरी पवित्रताई? उस स्पर्श के लिए अगर तैयार हूं तो कहां थी मेरी प्रार्थना? वो तो है नहीं। लेकिन हम आके डिमांड करते हैं, परमेश्वर जैसे मर्सिडीज के शोरूम के सामने हम रोज जाके बोले मुझे मर्सिडीज चाहिए, लेकिन मैं पैसे साइकिल के दूंगा। वो बोलेगा भाई मर्सिडीज चाहिए, मर्सिडीज के पैसे ले आ, हम कैसे तुझे दे दें, हम नहीं दे सकते। कब तक भोले बने रहोगे? कब तक परमेश्वर पे सारा कुछ छोड़ते रहोगे, जबकि परमेश्वर ने तुम्हें सारा सिस्टम दिया है। उसने अमीर होने के लिए तुम्हारे बीज बोने की व्यवस्था रखी है, उसने सामर्थी होने के लिए तुम्हारी प्रार्थना करने की व्यवस्था रखी है, उसने आवाज सुनने के लिए फास्टिंग की व्यवस्था रखी है। तुम कब तक वो नहीं छुओगे और कब तक तुम भोले बने रहोगे और कब तक भटके रहोगे और कब तक तुम उसकी आवाज ना सुनोगे? हालेलुया। मैं जानता अगर मैं उस दोस्त के साथ ज्यादा मिलूंगा तो मेरी स्पिरिचुअल लाइफ पे इफेक्ट हो सकता है। मैं तो कई पास्टर्स को नहीं देखता हूं, उनकी फेसबुक तक नहीं देखता हूं, क्योंकि जब वो फेक करते हैं और आप उनके अच्छे रिजल्ट्स को देखते हैं वो आपको प्रभावित करती है, लेकिन आपको मालूम नहीं फ्यूचर में उनके साथ क्या होगा। हालेलुया। जब मुझे मालूम है परमेश्वर की बुद्धि चतुराई में वास करती है, मुझे चतुर होना पड़ेगा, मुझे चालाक होना पड़ेगा। सांपों की तरह यीशु मसीह ने कहा तुम्हें चालाक और बुद्धिमान होना पड़ेगा। उसने सांप की एग्जाम्पल दी, यीशु मसीह ने कहा सांप की तरह बुद्धिमान बनो। हालेलुया। कबूतर के नाई क्या बनो? भोले बनो। कबूतर को पकड़ लो, वो आपको चोंच नहीं मारता, वो आप पे अटैक नहीं करता। उसने हमें कबूतर की तरह बनने के लिए बोला कि अटैक मत करो। उसने हमें सांपों की तरह बुद्धिमान होने के लिए बोला कि जब आप उसको पकड़ने की कोशिश करते हैं वो छुप जाता है और भाग जाता है। उसने हमें इस तरह से चतुराई में वास करने के लिए बोला। जब यीशु मसीह को मालूम हुआ कि मुझे, जब यीशु मसीह के मिरेकल्स देखे, जब लंगड़े चलते देखे, तो लोगों ने फैसला किया कि इसको उठाओ। यीशु मसीह को पॉलिटिकल लोगों ने फैसला किया कि इसको राजा बनाते हैं, इसके साथ पब्लिक बहुत है, इसको खड़ा करते हैं सीएम के लिए, इसको पब्लिक बहुत है, इसको एमपी खड़ा करते हैं। बाइबल कहती जैसे यीशु मसीह ने जान लिया कि मुझे राजा बनाने के लिए पकड़ना चाहते, उसने बहस नहीं की, वो वहां से चतुराई से निकल गए और पहाड़ पे प्रार्थना करने के लिए चले गए। मैं जो बुद्धि हूं चतुराई में वास करती हूं। वो प्रार्थना करने के लिए गए, प्रार्थना की, वापिस आए, लोगों का दिमाग चेंज हो चुका था। लोगों के साथ बहस करने से, लोगों को समझाने से, लोगों को ऑफेंड करने से यीशु मसीह को यह अच्छा लगा कि वो परमेश्वर के प्रेजेंस में चले जाएं। अपने मोती सूरों के आगे पवित्र वस्तुएं कुत्तों को मत दो।
लेकिन ये बुद्धि कैसे काम करती है? जब आप परमेश्वर का भय मानना लिखा उस बुद्धि का मूल है। कहा सोने की इच्छा मत रखो, चांदी की इच्छा मत रखो, बुद्धि की इच्छा रखो, वो सोना और चांदी भी आ जाएगा। हालेलुया। जब सुलेमान ने परमेश्वर से मांगा, उसने इसी बुद्धि को मांगा, उसे मालूम था। और परमेश्वर ने कहा जब मैं तुझे बुद्धि देता हूं तो उसके पीछे पीछे ऐश्वर्य भी आएगा, पैसा भी आएगा, ताकत भी आएगी, जीत भी आएगी, क्योंकि तूने सही चीज मांगी है। और कैसे आएगी ये बुद्धि? उसने कहा यहोवा का। जब ज्ञान आता है आप अगला स्टेप ले पाते हैं। जब ज्ञान आता है आप अपनी लाइफ के नेक्स्ट लेवल पे चले जाते हैं। जब ज्ञान आता है आप अपनी लाइफ के एक, एक नई हिट को नया नया सिक्सर मारते हैं आप अपनी लाइफ में जब ज्ञान आता है, क्योंकि वो हेवनली होता है। जो ज्ञान ऊपर से आता है वो फेल नहीं होता। आप नीचे के ज्ञान से कोई बिजनेस खोल सकते हो कि इस इलाके में ये बिजनेस चल सकता है और वो चल भी सकता है, लेकिन जो ज्ञान और फेल भी हो सकता है, लेकिन जो ज्ञान ऊपर से आएगा वो कभी फेल नहीं होगा। पहले की बातें कहीं नहीं लिखा था व्यभिचार ना कर। किसकी सुनी उसने? विवेक, अंदर वाला मन, कॉन्शियस। उसने कहा ऐसा नहीं हो सकता, मैं ये काम नहीं कर सकता, मेरा मन इसकी गवाही नहीं देता। तो जो ज्ञान ने दिया वो कॉन्शियस ने, विवेक ने संभाल के रखा। आमीन।